नमस्कार मेरे प्यारे बच्चों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel physics math lecturer में और मैं हूं लवकुश मिश्रा। तो आज के इस वीडियो को शुरू करने से पहले आप इस वीडियो को फटाफट लाइक कर लीजिए और नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि इस चैनल पर नाइन्थ से लेकर ट्वेल्व तक की फिजिक्स मैथ अपलोड की जाती है, उसके सारे सिलेबस अपलोड किए जाते हैं। तो आज की क्लास को शुरू करते हैं। आज के इस वीडियो लेक्चर में हम लोग संधारित्रों का उपयोग कैसे करेंगे इसके बारे में जानेंगे। संधारित्रों का उपयोग, uses of capacitors. संधारित्रों का उपयोग कहाँ कहाँ होता है, यहाँ पे मैंने पांच प्रकार से बतलाया है। पहला प्रकार है आवेशों के संचय करने में। जब हम आवेशों को संचित करते हैं, इकट्ठा करते हैं, एक जगह एकत्रित करते हैं, तो उसका उपयोग कहाँ होता है? आवेशों के संचय करने में। संधारित्रों का मतलब है जो आप फैन में लगाते हैं, फैन की गति को बढ़ाने के लिए, वही है संधारित्र, और उसी को हम फैन में लगाते हैं जिससे हमारे फैन की गति तेज हो जाती है। वहाँ पे ढेर सारे आवेशों को जब फैन में लगा, मतलब उसमें एडजस्ट किया जाता है, तो आवेशों के संचय करने में कहते हैं। दूसरा नंबर है ऊर्जा के संचय करने में। ठीक है, अगर आवेश संचय करेंगे तो जाहिर सी बात है आवेश ही एक प्रकार का ऊर्जा है, तो ऊर्जा के संचय करने में भी कह सकते हैं। दूसरा नंबर, तीसरा नंबर है इलेक्ट्रॉनिक परिपथ में। इलेक्ट्रॉनिक का, इलेक्ट्रॉनिक परिपथ का मतलब है टेलीविज़न हो गया, फैन हो गया, ठीक है, विद्युत मोटर हो गई और डायनमो हो गया। तो इस प्रकार के सभी उपकरणों में हम लोग संधारित्रों का प्रयोग करते हैं, तो वही हमारा इलेक्ट्रॉनिक परिपथ है। वैद्युत उपकरण में, वैद्युत उपकरण का मतलब फैन क्या है आपका, वैद्युत उपकरण है। टीवी क्या है, वैद्युत उपकरण है। ठीक है, ये सभी वैद्युत उपकरणों में किया जाता है। वैज्ञानिक के अध्ययन करने में, यानी वैज्ञानिकों के उपयोग में भी ये हमारा संधारित्र आता है। संधारित्रों के व्यावहारिक उपयोग कई प्रकार के हैं। जैसे पहला नंबर देखिए, अभ्रक संधारित या कागज संधारित्र, यानी संधारित्र में भी कितने संधारित्र हैं, एक तो अभ्रक का बनेगा, दूसरा कागज का बनता है। विद्युत अपघटनी संधारित्र, विद्युत अपघटन की क्रिया में जो भी संधारित्र बनाए जाते हैं वह संधारित्र विद्युत अपघटनी संधारित्र कहलाते हैं। तो विद्युत अपघटनी संधारित्र का व्यावहारिक उपयोग में किया जाता है। परिवर्ती वायु संधारित्र, परिवर्ती वायु में भी इस संधारित्र का प्रयोग किया जाता है। तो इस तरीके से ये हमारा संधारित्रों का उपयोग और उसके व्यावहारिक उपयोग यहाँ पर कंप्लीट होते हैं। तो ये हमारा जो चैप्टर है वह यहाँ पर कंप्लीट होता है।